नमस्कार जैश्री राथे मैं हूँ करिश्मा कौशिक और आप सब मेरा यूट्यूब चानल देख रहे हैं करिश्मा कौशिक के नाम से तो सबसे पहले आपको अबर मेरी वीडियो पसंद आती हैं तो नीचे दिये गए बेल आइकन को प्रेस करके सबस्क्राइब कर दे मेरा चानल और आज हम बात करेंगे शरत पूर्णिमा की देखिए ये एक ऐसी तिथी होती है जो कि हर पूर्णिमा में बहुत ही खास होती है क्योंकि पूर्णिमा यानि चंद्रमा जो है वो बिलकुल पूरा होता है अपने पूरे अकार में होता है और इसके साथ हे साथ हर महीने में एक पूर्णिमा तिथी जरूर आती है तो इस तरहा से जो पूर्णिमा आती है वो बारा पूर्णिमा आती है एक वर्ष के अंदर अंतर अब ये जो पूर्णिमा होती है यानि शरत पूर्णिमा जो होती है ये इन बारा पूर्णिमाओं में से बहुत जादा एहम होती है क्योंकि इस पूर्णिमा को कोजागरी पूर्णिमा भी कहा जाता है अब अगर हम बात करें तिथी की तो यह जो यानि शरत पूर्णिमा जो पढ़ती है वो आश्वेन मास की पूर्णिमा तिथी पर पढ़ती है तो आश्वेन के पूर्णिमा शरत पूर्णिमा मानी जाती है अब इस तिथी पे आप बहुत कुछ कर सकते हैं यानि अपने जितनी भी परिशानिया है उनसे छुटकारा पा सकते हैं किस तरहां से क्योंकि देखिए चंद्रमा का कनेक्शन कहीं न कहीं हमारे मन से माना गया है हमारे धन से माना गया है तो इसी तरहां से चंद्रमा का एक तरह से कनेक्शन देखा जाए तो माता लक्षमी से भी माना गया है माता लक्ष्मी को चंचला कहा जाता है चंचल होती है इसी तरह से जो चंद्रमा होता है वो भी बहुंँ जादा चंचल होता है आप देखेंगे हर धाय दिन बाद जो है चंद्रमा अपनी राशी बदल देते हैं और डेली अगर हम आकाश में देखें चंद्रमा का आकार तो घटा बढ़ता रहता है, तो इसलिए चंद्र मा भी चंचल है, माता लक्षमी भी चंचल है, और हमारा मन भी चंचल है, कहीं पर भी स्थिर नहीं रहता, तो इसके लिए इस रात्री में यानि शरत पूर्णिमा पर आप पूजा अराधना कर सकते हैं माता लक्षमी की, और इस कहा जाता है कि मा लक्ष्मी जो है इस दिन धर्ती पर आ करके भ्रह्मन करती है और कही न कहीं जो उनकी पूजा करता है जो उनको एक तरह से पूजा अराधना करता है खीर इस दिन अगर मातालक्ष्मी को अरपित करी जाती है तो कहीं न कहीं मातालक्ष्मी जो है अपनी कृप होते हैं सिचीनी है चावल है दूद है इसके साथ साथ पंच मेवे हैं इन सब का connection जो है कही न कही चंद्रमा और शुक्र दोनों से ही है तो इस दिन अगर आप खीर बना करके चंद्र की रोष्णी में रखते हैं और इसके बाद इस खीर को ग्रहन करते हैं यानि खाते हैं तो कही न कहीं आपके अंदर जो भी रोग हैं उनसे आपको छुटकारा मिल जाता है और इसी तरह से आप चंद्रमा की अराधना भी कर सकते हैं चंद्रमा को इस दिन द पर ही चंद्रमा के मंत्र जब करें बल्कि अगर आपको मांसिक तनाव रहता है डिप्रेशन, एंजाइटी इन सब चीजों के अगर आप शिकार है और इन सब चीजों की अप मेडिकेशन ले रहे हैं तो भी आप चंद्रमा के अगर मंत्रों का जब करते हैं ओम सोमाय नमहा या ओम सह चंद्रमा से नमहा तो कहें न कहीं इन सब चीजों से भी आपको चुटकारा मिल जाता है और भी ऐसी खास बाते मैं लेकर आऊंगी अपने यूट्यूब चानल पे तो जरूर सब्सक्राइब करने करिश्मा को शिको मुझे दीजे अजाज़त नमशकार जैश्री राद